देखिए क्वेश्चन देखते हैं, मैक्सिमम मिनिमम का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? The maximum value of f x equal to x upon one plus four x plus x square. Normally maximum पूछा है, अगर हम x की वैल्यू पॉजिटिव रखेंगे तो पॉजिटिव मिलेगा, ये दो रिजल्ट नेगेटिव है, इनको तो आप छोड़ ही सकते हैं। अच्छा, इस तरह के क्वेश्चन में अक्सर वन माइनस वन रख के एक आइडिया लग जाता है, फिर भी आप चाहें तो इसको डिफ्रेंशिएट करें। जैसे ही आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपको मिलेगा x square plus four x plus one, x का differentiation one minus x into two x plus four upon denominator का होल स्क्वायर। जीरो से इक्वेट करेंगे क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए तो क्या होगा, x square plus four x plus one minus two x square minus four x, this should be zero, ये कैंसिल, तो x square equal to one, therefore x x equal to plus minus one. अब आपके पास दो वैल्यू आ गई, एक आ गई माइनस वन और एक आ गई प्लस वन। एक बात, दूसरी बात ये ध्यान रखिएगा कि इसके ब्रेकिंग पॉइंट, क्योंकि ये ब्रेक फंक्शन है, ये जीरो नहीं होना चाहिए, तो ये ब्रेक भी होगा, तो आपको ये चेक करना पड़ेगा इसके सेकंड डेरिवेटिव की हेल्प से कि एक्चुअल में रिजल्ट क्या आ रहा है। तो आप एक बात ध्यान रखिएगा कि एफ डैश एक्स आपके पास आया, जो फाइनल रिजल्ट आया है वो आया है one minus x square, right, one minus x square, क्योंकि फोर एक्स कैंसिल हो गया तो one minus x square upon one plus four x plus x square. अगर डिनोमिनेटर जीरो हो सकता है तो बी केयरफुल। बाकी आप देखिए वन रखेंगे तो आपको मिलेगा वन बाय सिक्स, और जब आप माइनस वन रखेंगे तो one upon one minus four minus one upon one minus four plus one, ये कैंसिल, ऐसा मिलेगा आपको minus one upon one minus four plus one, तो आपको मिल गया minus one upon two, minus का टू, तो इसका मतलब वन बाय टू। अब देखिए वन बाय सिक्स आंसर है। अब आपको वन बाय टू देख के लग सकता है कि ज्यादा है, पर इसके लिए आपको सेकंड डेरिवेटिव की हेल्प लेनी चाहिए। तो अगर मैं आपसे बोलूं कि इसको फिर से डिफ्रेंशिएट करो तो आप यही लिखते एफ डबल डैश एक्स कितना, x square plus four x plus one का whole square into minus two x and minus one minus x square. अब क्योंकि x की जगह आप बाद में वन और माइनस वन रखेंगे तो ये वाले पोर्शन का डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा, समझना नीचे, और ये होल पावर फोर हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, अब जब आप माइनस वन रखेंगे तो आपको यहां पर ये प्लस मिलेगा, यानी माइनस वन पर ये प्लस मिल रहा है, इसका मतलब मिनिमा है, और प्लस वन पर ये नेगेटिव मिल रहा है, इसका मतलब मैक्सिमा है। तो प्लस वन पर रिजल्ट क्या है, वन बाय सिक्स, तो ये इसका आंसर वन बाय सिक्स है। थोड़ा केयरफुल होके करने वाला क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा।